बच्चों, आज हम बात करेंगे स्वतंत्रता की। तो क्या होता है स्वतंत्रता? जैसे ही स्वतंत्रता शब्द हम बोलते हैं तो एक जाना पहचाना सा चलचित्र मन में उभरता होगा। इस नाम से हम लोग काफ़ी परिचित हैं, बहुत बार हमने इसके बारे में सुना है, हम अपना स्वतंत्रता दिवस भी मनाते हैं। तो सच्चे अर्थों में क्या तात्पर्य है स्वतंत्रता का? क्या मतलब होता है स्वतंत्रता से कि हम जो चाहें वो कर सकें, जो हमारी मर्जी है हम वैसा आचरण करें, जो हमारी मर्जी है वैसा हम पहने, वैसा हम खाएं, वैसे हम रहें, वैसे ही हमें अवसर मिले, जैसा हम चाहें वो हम कर सकें। क्या यह स्वतंत्रता है या फिर कुछ प्रतिबंध होना स्वतंत्रता के लिए आवश्यक है? इन सारे सवालों के जवाब हम जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो चलिए जानते हैं स्वतंत्रता परिभाषा एवं स्वतंत्रता के आदर्श। देखते हैं इस अध्याय को पढ़ने के बाद में आप क्या-क्या जान पाएंगे, क्या-क्या समझ पाएंगे। आप समझ पाएंगे व्यक्ति और समाज दोनों के लिए स्वतंत्रता के महत्व को, कि व्यक्ति के लिए स्वतंत्रता का क्या महत्व है और समाज के लिए स्वतंत्रता का क्या महत्व है। अर्थात व्यक्तिगत तौर पर आपको कौन-कौन सी स्वतंत्रताएं चाहिए, आपको उनकी क्या ज़रूरत है, कहाँ ज़रूरत है, और एक सामाजिक तौर पर एक समुदाय को, एक समाज के रूप में कौन-कौन सी स्वतंत्रताएं चाहिए, कि जो समाज है, जो समूह है, वो किस प्रकार की आज़ादी की चाहत रखता है। स्वतंत्रता के सकारात्मक और नकारात्मक आयाम। अपने इस अध्याय हम में हम स्वतंत्रता के दो पहलुओं को पढ़ेंगे, दो आयामों को पढ़ेंगे। एक है सकारात्मक आयाम और दूसरा है नकारात्मक आयाम। अब हम दोनों नकारात्मक आयामों में अंतर करके और फिर उनकी व्याख्या भी कर पाएंगे कि क्या सकारात्मक आयाम होता है, क्या नकारात्मक आयाम होता है, क्या इसके अर्थ हैं और क्या इन दोनों में अंतर है। और स्वतंत्रता की परिभाषा देते वक्त, स्वतंत्रता की स्थापना करते वक्त इन दोनों आयामों की आवश्यकता है या फिर किसी एक आयाम से ही काम चल सकता है, इन बातों को भी हम जानेंगे अपने इस अध्याय में। और हम जानेंगे हानि सिद्धांत के बारे में, क्या है ये हानि सिद्धांत, बड़ा ही इम्पोर्टेंट सिद्धांत है। तो चलिए बढ़ चलते हैं अब स्वतंत्रता को जानने की ओर। स्वतंत्रता को हम समझें कि क्या है स्वतंत्रता, क्या है इसकी परिभाषा। इससे पहले हम जानेंगे इसके आदर्शों को कि कौन से हैं वो आदर्श, आखिर कौन सी वो बातें हैं। इतिहास में भी हमने देखा है कि एक समुदाय ने कभी जब किसी दूसरे समुदाय को गुलाम बनाया तो थोड़े समय बाद में ही वहाँ संघर्ष हुए, हिंसा हुई और लोगों ने स्वतंत्रता की प्राप्ति के लिए अपनी जान तक दांव पर लगा दी। तो आखिर क्या है ये स्वतंत्रता जिसके लिए लोग अपनी जान तक देने को तैयार हो जाते हैं और स्वतंत्रता पाना चाहते हैं। उदाहरण लेते हैं नेल्सन मंडेला का। ये एक दक्षिणी अफ्रीका के व्यक्ति थे। दक्षिणी अफ्रीका में हम सभी जानते हैं कि गोरे लोगों की सरकार थी और वहाँ जो दक्षिणी अफ्रीका के मूल के अश्वेत लोग थे उन पर विभिन्न प्रकार के शोषण और प्रतिबंध वहाँ की गोरी सरकार द्वारा लगाए जाते थे।
तो उन गोरे लोगों के खिलाफ अश्वेत लोगों की आज़ादी की मांग के लिए नेल्सन मंडेला ने संघर्ष किए और उन्होंने अपने जीवन के 28 साल, अपने जीवन के 28 साल यानी कि 28 इयर्स जेल की अंधेरी कोठरी में गुजार दिए। एक बार सोच कर देखिए कि आपका पूरा का पूरा यौवन, आपकी पूरी जो कहें कि वो उम्र जो कि एक उमंग की उम्र होती है, तरंग की उम्र होती है, जहां आप दोस्तों के साथ खेलते हैं, मस्ती करते हैं, बातें करते हैं, घूमने जाते हैं, परिवार के साथ उत्सव मनाते हैं, वो सारी की सारी उम्र जेल की अंधेरी कोठरी में गुजार देना और बिना इस उम्मीद के कि कभी यहाँ से बाहर निकलने का भी मौका मिलेगा। तो इतना बड़ा त्याग किस आदर्श के लिए? स्वतंत्रता के आदर्श के लिए। तो आखिर कौन सा ये पहलू है स्वतंत्रता का? चलिए देखते हैं, जानते हैं अपन नेल्सन मंडेला और उनकी लिखी हुई किताब के बारे में, जो हमें बताती है उनके संघर्षों की कहानी, जो हमें बताती है दक्षिणी अफ्रीकी सरकार द्वारा वहाँ के जो मूल निवासी थे उन पर किए गए अत्याचारों की कहानी और उस उन अत्याचारों से मुक्ति की ओर बढ़ते हुए उनके कदम, उनकी यात्रा जो उनकी किताब के माध्यम से उन्होंने लिखा है। और उन्होंने ये बताया है कि कितना उच्च आदर्श है स्वतंत्रता का और जिसको पाने के लिए क्या कुछ नहीं किया जा सकता है। चलिए ये देखिए, ये हैं श्री नेल्सन मंडेला जी और इनकी ये लिखी हुई पुस्तक है लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, यानी कि स्वतंत्रता के लिए एक लंबा संघर्ष, एक लंबी यात्रा। दक्षिणी अफ्रीका के रंगभेदी शासन के खिलाफ अपने व्यक्तिगत संघर्ष, गोरे लोगों के शासन की अलगाववादी नीतियों के खिलाफ प्रतिरोध और दक्षिणी अफ्रीका के काले लोगों द्वारा झेले गए कठिनाइयों और पुलिस के अत्याचारों के बारे में इन्होंने अपनी इस पुस्तक में बताया है। और उन्होंने बताया है कि किस प्रकार से आज़ादी उन्होंने प्राप्त की और कैसे अब वहाँ पर एक तरह से जो गोरे लोगों की सरकार थी उनके शोषण से उनको मुक्ति मिल पाई। एक और उदाहरण लेते हैं आंग सान सू की का, जिन्होंने भी इसी तरह का संघर्ष अपनी राष्ट्र की स्वतंत्रता के लिए किया था। इन्हें अपने घर में नज़रबंद कर दिया गया था, इन्हें अपने बच्चों से नहीं मिलने दिया गया, यहाँ तक कि इनके पति जो कि कैंसर जैसी बीमारी से जूझ रहे थे उनसे भी इनको नहीं मिलने दिया गया, क्योंकि म्यांमार के सैनिक शासन को ये डर था कि यदि ये अपने पति से मिलने के लिए इंग्लैंड चली जाएंगी तो इनको वापस लाना बहुत मुश्किल होगा। इन्होंने भी स्वतंत्रता के संघर्ष में एक कहें कि अपन लंबी यात्रा की, इन्होंने भी राष्ट्र स्वतंत्रता के उच्च आदर्शों की परिभाषा को परिणित किया। ये महात्मा गांधी जी के आदर्शों को मानने वाली, उनके आदर्शों पर चलने वाली महिला हैं। इनकी भी पुस्तक है जिसका नाम है फ्रीडम फ्रॉम फियर, अर्थात भय से मुक्ति। ये भय से मुक्ति को महत्वपूर्ण मानती हैं। ये कहती हैं कि लोगों को अगर स्वतंत्र होना है तो सबसे पहले भय से स्वतंत्र होना होगा, डर से बाहर निकलना होगा। वो डर लोगों का हो सकता है, वो डर सत्ता का हो सकता है, लेकिन उससे बाहर आना आवश्यक है। उससे स्वतंत्रता ही असली स्वतंत्रता की शुरुआत होती है। अर्थात लोग क्या कहेंगे, इस डर से बाहर आना है और जो हमारा व्यक्तित्व कहता है, जो हमारा मन कहता है, वो कार्य करने हैं बिना इस भय के कि लोग क्या कहेंगे। और दूसरा, सत्ता के भय से, सत्ता के डर से बाहर निकलना है, ऐसी बात कहती हैं आंग सान सू की। चलिए देखते हैं, आंग सान सू की अपनी आज़ादी को अपने देश के लोगों की आज़ादी से जोड़कर देखती थी। उनके अनुसार वास्तविक मुक्ति है भय से मुक्ति। सू की के अनुसार हमें न तो बाकी लोगों के विचारों से और न ही सत्ता के व्यवहार से डरना चाहिए। आंग सान सू की और नेल्सन मंडेला की इन पुस्तकों में हम स्वतंत्रता का आदर्श देखते हैं। यही आदर्श हमारे राष्ट्रीय संघर्ष और ब्रिटिश, फ्रांसीसी तथा पुर्तगाली उपनिवेशवाद के खिलाफ एशिया अफ्रीका के लोगों के संघर्ष के केंद्र में था। तो इन दोनों उदाहरणों में हमने जो संघर्ष देखा स्वतंत्रता के लिए, अलगाववादी जो सॉरी उपनिवेशवादी जो सरकारें थी, अत्याचारी जो सरकारें थी, पक्षपातवादी जो सरकारें थी, उनके खिलाफ। तो कौन सा संघर्ष, कौन सा आदर्श स्वतंत्रता का लेकर चल रहे थे? यही आदर्श है उन सभी स्वतंत्रता के आंदोलनों में जो कि अफ्रीका और एशिया के देशों में किए गए, जिन्होंने अपनी आज़ादी के लिए, जिन्होंने अपनी मुक्ति के लिए संघर्ष किए। अब हम देखते हैं कि स्वतंत्रता है क्या। अब अपन चलते हैं स्वतंत्रता की परिभाषा की ओर। अभी हमने ये जाना कि स्वतंत्रता एक ऐसा उच्च आदर्श है जिसके लिए लोग अपनी जान तक देने को तैयार रहते हैं, अपना पूरा जीवन अंधेरी कोठरी में बिताने को तैयार रहते हैं। आप सभी जानते हैं हमारे आंदोलनकारी भगत सिंह को, जो कि अपनी एक कहें कि युवा उम्र में ही फांसी पर चढ़ गए थे। उन्होंने हंसते हंसते मृत्यु को गले लगा लिया था। किस लिए? आज़ादी के लिए, स्वतंत्रता के लिए। तो ये एक ऐसा उच्च आदर्श है स्वतंत्रता जो हर कोई प्राप्त करना चाहता है, हर कोई व्यक्ति प्राप्त करना चाहता है, हर कोई समाज प्राप्त करना चाहता है। और इस स्वतंत्रता के आदर्श को प्राप्त करने के लिए व्यक्ति अपनी जान तक गंवाने को तैयार रहता है, कड़े से कड़े, कठोर से कठोर यातनाएं भुगतने को तैयार रहता है। तो अब इस ओर चलते हैं अपन की आखिर ये स्वतंत्रता है क्या। देखते हैं क्या है स्वतंत्रता। इस स्वतंत्रता के दो पहलू हैं। पहला पहलू है वो कहता है बाहरी नियंत्रण और दबाव से मुक्ति। अर्थात आप जो हैं, आप जैसे हैं, आप जो करना चाहते हैं वो आप कर सकें, अर्थात आप स्वतंत्र हैं।
यानी कि आप जो पहनना चाहें, जिस तरह के वस्त्र धारण करना चाहें आप कर सकते हैं, आप जिस तरह का भोजन करना चाहें आप कर सकते हैं, आप जहाँ घूमना फिरना चाहें वहाँ घूम फिर सकते हैं। अर्थात जो आपका मन हो वो आप कर सकें, जो आप होना चाहते हैं वो आप हो सकें, तो ऐसी परिस्थिति कहलाती है स्वतंत्रता। लेकिन स्वतंत्रता का जो दूसरा पहलू है वो यह कहता है कि समाज में, राष्ट्र में व्यक्ति को अपने व्यक्तित्व के विकास के, अपनी प्रतिभा को उभारने के लिए अवसर प्राप्त हों और व्यक्ति अपने व्यक्तित्व को और अधिक विकसित बना सके, अपनी प्रतिभाओं को और अधिक नए आयाम दे सके, ऐसे अवसर समाज में पैदा हों तो वो कहलाती है स्वतंत्रता। ये दोनों ही स्वतंत्रता की परिभाषाएं हैं और दोनों ही हमेशा साथ-साथ चलती हैं और इन दोनों के सम्मिलन से ही स्वतंत्रता की एक पूर्ण परिभाषा बनती है। अर्थात स्वतंत्रता में दोनों आयाम आते हैं। पहला आयाम बंधनों से मुक्ति भी आता है और दूसरा आयाम ऐसी सकारात्मक परिस्थितियों की उपस्थिति भी आता है जहां व्यक्ति को अपने व्यक्तित्व के विकास के अवसर प्राप्त हो सकें। देख लेते हैं, बाहरी नियंत्रण और दबाव की अनुपस्थिति कहलाती है स्वतंत्रता। हम अपने निर्णय स्वयं ले सकें, स्वायत्त तरीके से व्यवहार कर सकें, तो ये स्वतंत्रता कहलाती है। दूसरा पहलू कहता है आत्म अभिव्यक्ति की योग्यता का विस्तार करना, अर्थात हम अपने विचारों की अभिव्यक्ति कर सकें, उस प्रकार के अधिकारों का, अवसरों का, परिस्थितियों का विस्तार हो तो वो स्वतंत्रता है। रचनात्मकता और क्षमताओं को विकसित करने के अवसर प्राप्त होना, जैसे कि बात की आपकी जो भी रचनात्मकताएं हैं, जो भी क्षमताएं हैं, उनको विकसित होने का अवसर मिले, उनका अधिकतम उपयोग आप कर सकें, उनको उच्च आयामों तक आप पहुंचा सकें, तो वो स्वतंत्रता है। चलिए देखते हैं समाज में प्रतिबंध और स्वतंत्रता के बारे में। अपन ने ये जाना कि जब कोई बाहरी नियंत्रण ना हो, हम जो करना चाहें वो कर सकें, हम जो होना चाहें वो हो सकें, वो स्वतंत्रता है। तो क्या ऐसी स्वतंत्रता वांछनीय है? एक बार सोच कर देखिए कि हमारे ऊपर समाज में अनेक प्रतिबंध होते हैं, बहुत सारे नैतिक दृष्टि से भी प्रतिबंध होते हैं कि भाई समाज के लिए ये बात ठीक नहीं है, हम उन रीति रिवाजों में बंधे हुए होते हैं, और बहुत सारे प्रतिबंध हमारा राष्ट्र है वो कानून बनाकर भी लगाता है। अगर ये प्रतिबंध ना होते तो क्या होता? क्या स्वतंत्रता को पूर्णतया प्रतिबंधों का अभाव माना जा सकता है कि भाई ठीक है, हर एक व्यक्ति स्वतंत्र है, पूरी तरह आज़ाद है, वो जो करना चाहे वो कर सकता है, जो उसकी इच्छा हो वो वो कर सकता है?
तो अगर इच्छा की बात करें तो फिर बाद में हो सकता है कभी किसी व्यक्ति की इच्छा चोरी करने की हो जाए, क्योंकि उसकी इच्छा है, उसको स्वतंत्रता है, तो फिर उसके लिए कोई कानून नहीं बननी चाहिए ना, उस पर कोई प्रतिबंध नहीं लगना चाहिए, उसका भी अधिकार है स्वतंत्रता का उपभोग करने का। किसी व्यक्ति के मन में आ जाए कि वो आज मतलब कि ना बम फोड़ेगा, या फिर किसी व्यक्ति के मन में आ जाए कि आज उसको तोड़ फोड़ मचानी है, किसी व्यक्ति की ऐसी इच्छा हो जाए कि उसको आके आपका ही घर तोड़ना है, तो क्या इस तरह के कार्यकलापों को, इस तरह की इच्छाओं को हम स्वतंत्रता की परिभाषा के रूप में मानकर करने की इजाज़त दे सकते हैं? और अगर इस तरह की स्वतंत्रता हमने दे दी तो आप कल्पना कर सकते हैं कि कितने दिन ये जो पूरा विश्व है आज जिस रूप में हम देख रहे हैं उसको कितना वक्त लगेगा तहस नहस होने में। तो स्वतंत्रता का मतलब केवल प्रतिबंधों का अभाव नहीं है, अपितु स्वतंत्रता है प्रतिबंध, और वो भी कौन से, युक्ति युक्त प्रतिबंध। अर्थात हमें हम जो कर सकते हैं, जो हमें करना चाहिए वो हम हमें करने की स्वतंत्रता मिलती है, हम जो होना चाहें वो हो सकते हैं, लेकिन इसके साथ ही हमें कुछ युक्ति युक्त प्रतिबंध भी अपने झेलने पड़ेंगे, अर्थात हमें अपनी थोड़ी स्वतंत्रता का त्याग करना पड़ेगा, ताकि वैसी ही स्वतंत्रता जिसका उपभोग हम कर रहे हैं अन्य भी वैसी ही स्वतंत्रता का उपभोग कर सकें। इसलिए सभी को समान स्वतंत्रता प्राप्त हो, सभी समान रूप से स्वतंत्रता का जो अधिकार है उसको प्राप्त कर सकें, तो फिर कुछ बंधनों का होना आवश्यक हो जाता है, कुछ बंधन जरूरी हो जाते हैं। देखते हैं, समाज में रहने वाला कोई भी व्यक्ति हर किस्म की सीमा और प्रतिबंधों की पूर्ण अनुपस्थिति की उम्मीद नहीं कर सकता। जैसे कि अभी मैंने आपको उदाहरण बना, बताया था, तो समाज में रहने वाले हम सब लोग हैं कि हमारे ऊपर कोई सीमा नहीं होगी, कोई प्रतिबंध नहीं होगा, इस तरह की उम्मीद हम नहीं कर सकते हैं, हमें करनी भी नहीं चाहिए। समाज में सभी स्वतंत्रता प्राप्त कर सकें इसलिए कुछ प्रतिबंध आवश्यक होते हैं। सभी लोग स्वतंत्रता को प्राप्त कर सकें, सभी को स्वतंत्रता का अधिकार मिले, इसके लिए आवश्यक हो जाते हैं कुछ प्रतिबंध जिनका हमें पालन करना पड़ेगा। ऐसे में यह तय करना जरूरी है कि कौन से प्रतिबंध न्यायोचित हैं और कौन से नहीं। जब प्रतिबंध समाज लगाता है तो अब महत्वपूर्ण बात ये हो जाती है कि कौन से प्रतिबंध तो लगाए जाने चाहिए, कौन से नहीं लगाए जाने चाहिए, कौन से कार्य ऐसे हैं जिन पर प्रतिबंध लगाना ठीक रहेगा और कौन से कार्य ऐसे हैं जिन पर प्रतिबंध नहीं लगना चाहिए।
ये एक बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि जब ये प्रतिबंध न्यायोचित नहीं रहेंगे तो फिर बाद में इसके बलबूते जो शासन व्यवस्था है वो इनका दुरुपयोग भी कर सकती है, व्यक्ति के स्वतंत्रता के अधिकारों में कटौती कर सकती है। तो सरकार को भी और व्यक्तियों को भी ये बात स्पष्ट होनी चाहिए कि कौन से प्रतिबंध हम पर लगाए जा रहे हैं जो न्यायोचित हैं और कौन से प्रतिबंध हैं वो अनावश्यक रूप से थोपे जा रहे हैं। देखिए, व्यक्ति और समाज के मध्य रिश्तों की पड़ताल करने की जरूरत है। ये जानने के लिए कि कौन से प्रतिबंध न्यायोचित हैं, हमें पड़ताल करनी पड़ेगी व्यक्ति की और समाज के बीच के रिश्तों की, कि उनके बीच के जो रिश्ते हैं वो किस प्रकार के हैं, समाज का कौन सा लक्षण व्यक्ति को चयन, निर्णय या काम की स्वतंत्रता देता है और कौन सा नहीं। रिश्तों की पड़ताल करने के बाद में समाज के लक्षणों की हम जांच करेंगे और हम ये जांच करेंगे कि जो समाज का कौन सा लक्षण है वो व्यक्ति के चयन, निर्णय और काम की स्वतंत्रता उसे प्रदान करता है। देखते हैं अपन स्वतंत्र होने का अर्थ क्या है असलियत में। अभी हमने जाने स्वतंत्रता के पहलू कि भाई प्रतिबंधों का अभाव स्वतंत्रता है, दूसरी तरफ कुछ युक्ति युक्त बंधनों का होना स्वतंत्रता है। तो क्या हो जाएगा स्वतंत्रता कि उन सामाजिक प्रतिबंधों को कम से कमतर करना है जो हमारी स्वतंत्रता पूर्वक चयन करने की क्षमता पर रोक टोक लगाएं। ये स्वतंत्रता का अपन कहें कि एक नकारात्मक पहलू है जो पक्ष पोषण करता है किसका, प्रतिबंधों की अनुपस्थिति का। ये कहता है कि प्रतिबंध जितने हो सके उतने कम होने चाहिए। हालांकि ये स्वीकार करता है कि प्रतिबंध तो होंगे ही, बिना प्रतिबंधों के, प्रतिबंधों की पूर्ण अनुपस्थिति के कोई भी समाज का व्यक्ति, सारे के सारे नागरिक स्वतंत्रता का उपयोग नहीं कर सकते हैं। तो प्रतिबंध होने चाहिए, लेकिन समाज को प्रयास करना चाहिए कि वो प्रतिबंध कम से कम हो। अर्थात ये एक ऐसा क्षेत्र निर्धारित करना चाहते हैं कि उस क्षेत्र के अंतर्गत जो बातें हैं वो उन पर व्यक्ति का किसी भी प्रकार के प्रतिबंध, समाज के उस व्यक्ति पर किसी भी प्रकार के प्रतिबंध ना हो। मान लीजिए कि कुछ बातें या फिर कहें कि अपन कुछ ऐसे कार्य इस सूची में शामिल कर लिए जाएं कि उस सूची पर, उन कार्यों पर, उन जो भी अपन ने चयन किया है जिन जिन परिस्थितियों का, उन पर किसी भी प्रकार के प्रतिबंध ना हो। और ये प्रयास किया जाना चाहिए कि उस सूची को, उस क्षेत्र को अधिक से अधिक बड़ा किया जाए। तो ये वाला पहलू बात करता है प्रतिबंधों को कम करने की, अर्थात प्रतिबंधों के अभाव की। दूसरा पहलू अपन देखते हैं जिसे कहा जाता है सकारात्मक पहलू।
ये क्या कहता है? सकारात्मक पहलू कहता है कि समाज उन बातों को विस्तार देना, समाज है वो उन बातों को विस्तार देगा। कौन सी बातों को? जिससे व्यक्ति, समूह है, समुदाय या राष्ट्र अपने भाग्य की दिशा और स्वरूप का निर्धारण करने में समर्थ हो सके। जैसा कि अभी अभी अपन ने पहले भी बात की थी कि सकारात्मक पहलू ये कहता है कि समाज ऐसी परिस्थितियों को पैदा करेगा, ऐसी परिस्थितियों को बढ़ावा देगा, ऐसा वातावरण बनाएगा कि वहाँ पर जो भी व्यक्ति हैं, जो भी समुदाय हैं, वो अपनी क्षमताओं का विकास कर सकें, वो अपनी प्रतिभाओं का विकास कर सकें। तो ये हो गया स्वतंत्रता का एक दूसरा पहलू जिसे हम कहते हैं सकारात्मक पहलू। अब अपन जानते हैं प्रतिबंधों के स्रोत, क्योंकि ये बात तो हम स्वीकार कर चुके हैं कि प्रतिबंध तो होंगे ही और हमें उनको स्वीकार भी करना होगा। लेकिन वो प्रतिबंध कहाँ से आते हैं, कौन उन प्रतिबंधों को हम पर लागू करता है, क्या सीमाएँ उन प्रतिबंधों की होनी चाहिए, अर्थात किस सीमा तक के प्रतिबंध हमें स्वीकार करने चाहिए और कौन से ऐसे प्रतिबंध हैं जिनको होने से हमारी स्वतंत्रता का जो अधिकार है इस पर कुठाराघात हो सकता है और हमें ऐसे प्रतिबंधों के खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए। तो चलिए ये बात जानते हैं कि प्रतिबंध हैं वो बाहरी नियंत्रण से लगाए जा सकते हैं, प्रतिबंध हैं वो बलपूर्वक या शासन द्वारा कानून बनाकर लगाए जाते हैं। प्रतिबंध हमेशा बाहरी नियंत्रण से लगते हैं, चाहे वो कोई समाज का कोई समुदाय है उसकी रीति रिवाज या कानून लगाएँ या फिर जो शासन व्यवस्था है वो लगाएँ। जो लोकतांत्रिक शासन व्यवस्थाएँ नहीं हैं वहाँ पर प्रतिबंध बलपूर्वक लगा दिए जाते हैं। लोकतांत्रिक शासन प्रणालियों में कानून बनाकर प्रतिबंध लगाए जाते हैं। सामाजिक असमानता के कारण भी स्वतंत्रता पर प्रतिबंध लगते हैं। ये वाले वो प्रतिबंध हैं जो कि अवांछनीय होने चाहिए सामाजिक असमानता के नाम पर। समाज में बहुत सारी असमानताएं हैं, जैसे कि जाति के आधार पर असमानता है, लिंग के आधार पर असमानता है। जाति के आधार पर असमानता की बात करें तो कुछ विशेष समुदायों को और अस्पृश्य माना जाता है, अछूत माना जाता है, बहुत सारी जगह उनको प्रवेश नहीं दिया जाता। तो क्या ये उनकी स्वतंत्रता के अधिकार की कटौती नहीं है? बेशक है, ये उनकी स्वतंत्रता को कम करता है। ये प्रतिबंध किसने लगाए? ये प्रतिबंध समाज ने लगाए। आधार क्या था? असमानता की मानसिकता। ऐसे ही प्रतिबंध लिंग के आधार पर हमारे भारतीय समाज में लगाए जाते हैं। महिलाओं को, लड़कियों को बहुत सारी अनुमति या स्वीकृति नहीं होती है। जैसे कि उन्हें घर से भी बाहर जाना है तो वो पूछ के जाएंगी, उन्हें अगर पढ़ाई करनी है, अपना कोई करियर बनाना है तो उसमें भी परिवार की सहमति होना आवश्यक है। तो ऐसे बहुत सारे प्रतिबंध हैं। कहीं-कहीं तो बालिकाओं को पढ़ने की भी इजाज़त नहीं होती है। तो इस तरह के प्रतिबंध किसने लगाए? हमारी आ, समाज की जो असमानता युक्त मानसिकता थी उसने लगाए। हमारे मानसिकता में वो असमानता व्याप्त थी जिसने कि उनकी स्वतंत्रता पर प्रतिबंध लगा दिए।
तो क्या हुआ यहाँ पर प्रतिबंध का स्रोत? यहाँ प्रतिबंध का स्रोत हुआ सामाजिक असमानता। आर्थिक असमानता भी स्वतंत्रता पर एक प्रतिबंध है। ये कैसे होगा स्वतंत्रता पर एक प्रतिबंध? आर्थिक असमानता स्वतंत्रता पर एक प्रतिबंध है। किस तरह से है ये प्रतिबंध? आर्थिक, अगर अपन बात कीजिए आर्थिक असमानता की, आर्थिक असमानता का मतलब है कि एक वर्ग इतना गरीब, इतना वंचित है और दूसरा वर्ग इतना ज़्यादा अमीर है कि जो गरीब वर्ग है उसके पास दो वक्त के कहें कि अपन भोजन भी प्राप्त नहीं हो पाता है। और ये बात सीधी सी है कि भूखे पेट को स्वतंत्रता की परवाह नहीं होती, सबसे पहले रोटी चाहिए होती है। तो वो सिर्फ पेट भर भोजन प्राप्त करने के लिए, सिर्फ अपने परिवार को पेट भर के भोजन खिलाने के लिए किसी भी प्रकार के कार्य करने को तैयार होता है, अर्थात एक गुलाम की तरह है उससे कार्य करवाया जाता जा सकता है। अर्थात आर्थिक उसकी गरीबी, अर्थात वो वंचित है, अर्थात उसके पास इतना भी नहीं है कि वो दो जून की पेट भर के रोटी खा सके, तो फिर उसके लिए स्वतंत्रता जैसे अधिकार का कोई मतलब नहीं होता है। वहाँ ये आर्थिक असमानता उस पर प्रतिबंध लगा देती है। वहाँ ना तो वो ये सोच पाता है कि क्या मेरे अधिकार हैं, क्या मेरी स्वतंत्रता है। वहाँ उसकी सोच केवल किसी तरह दो वक्त के भोजन का जुगाड़ करने की होती है और वो एक तरह से बाद में दास बन जाता है किसी भी ऐसे व्यक्ति का जो कि भोजन के बदले उससे काम करवाता है। तो हुआ ना आर्थिक असमानता की वजह से प्रतिबंध। तो हमारी स्वतंत्रता पर बहुत सारे प्रतिबंध हैं जो हमारी सरकार लगाती है कानून बनाकर। उन प्रतिबंधों के अलावा ये बहुत सारे प्रतिबंध हैं जो कि धार्मिक समुदायों द्वारा लगा दिए जाते हैं, जातिगत समुदायों द्वारा लगा दिए जाते हैं और जो गरीबी है, जो आर्थिक स्थितियां हैं, उनकी वजह से प्रतिबंध लग जाते हैं। लोकतांत्रिक सरकार में केवल न्यायोचित प्रतिबंध ही लगाए जाते हैं। हाँ, जहाँ लोकतांत्रिक सरकारें नहीं हैं वहाँ पर सरकारों द्वारा भी ऐसे अन्यायपूर्ण प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं, लेकिन लोकतांत्रिक सरकारों में नागरिकों पर न्यायोचित प्रतिबंध ही लगाए जाते हैं। हमें प्रतिबंधों की आवश्यकता क्यों है? अब सबसे बड़ी जो बात विचारणीय है वो ये है कि आखिर ज़रूरत क्या है प्रतिबंधों की। कभी सरकार प्रतिबंध लगा रही है, कभी कानून प्रतिबंध लगा रहे हैं और कभी हमारे ऊपर जो समाज है वो प्रतिबंध लगा रहा है। सबसे पहले तो प्रतिबंधों की आवश्यकता क्यों है और बाद में हम ये जानेंगे कि आखिर कौन से प्रतिबंध हैं जो हम स्वीकार करें और कौन से प्रतिबंध हैं जो स्वीकारनीय नहीं हो सकते। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि क्या आवश्यकता है प्रतिबंधों की। देखिए, प्रतिबंधों के अभाव में समाज में अव्यवस्था फैल जाएगी, सीमित साधनों के लिए प्रतिस्पर्धा होने लगेगी, आपसी संघर्ष होंगे, आपसी विवाद होगा और वो संघर्ष हैं वो हिंसक हो जाएंगे। ये स्थिति कब है? जब कोई प्रतिबंध नहीं है। एक उदाहरण के द्वारा हमने शुरू में ही चर्चा कर ली थी कि जब कोई प्रतिबंध नहीं होंगे तो समाज में कैसी स्थिति हो सकती है। ठीक है, हो सकता है आपको पूर्ण आज़ादी मिल जाए, आप बहुत भले इंसान हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं, आप अपनी स्वतंत्रता का उपयोग संयम पूर्वक करेंगे, लेकिन बहुत सारे उदंड मानसिकता के लोग भी आपने देखा होगा कि हमारे चारों ओर रहते हैं। अगर कोई कानून द्वारा लगाया गया प्रतिबंध ना हो तो आप सहज ही समझ सकते हैं कि क्या हालात हमारे समाज के, हमारे राष्ट्र के हो जाएँगे। इसलिए प्रतिबंध तो होने आवश्यक हैं ही हैं। ये देखिए, प्रतिबंध जरूरी हैं हिंसा पर नियंत्रण और विवादों के निपटारे के लिए। कानूनी और राजनीतिक प्रतिबंधों द्वारा दूसरों के विचारों को एक दूसरे पर आरोपित किए बिना चर्चा और वाद विवाद हो सकता है। बहुत बार ऐसा होता है कि जब हम किसी के विचारों से असहमत होते हैं तो हम सिरे से उनको खारिज करना चाहते हैं, हम बिल्कुल उनको मानना नहीं चाहते और हम चाहते हैं कि वो ऐसे विचार बोल ही क्यों रहा है, क्यों हमारे जैसे विचार उसके नहीं हैं। तो ये जो प्रतिबंध हैं ये हमारे अंदर वो सहिष्णुता लेकर आते हैं कि जितने हमारे विचार उपयोगी हैं, जितनी स्वतंत्रता हमें अपने विचारों की अभिव्यक्ति की है, उतना ही, उतनी ही महत्ता दूसरे व्यक्ति के विचारों की भी है, उसको भी उतनी ही स्वतंत्रता अपने विचारों की अभिव्यक्ति की है। तो ये सहिष्णुता प्रतिबंधों से ही आ सकती है। तो ये प्रतिबंध हमें सिखाते हैं कि हम एक दूसरे की स्वतंत्रता के प्रति अपने दायित्वों को समझते हुए, हम अपनी स्वतंत्रता का उपयोग करते हुए दूसरों की स्वतंत्रता को भी बनाए रखें। और ये प्रतिबंध फिर हमें उस ओर अग्रसर करते हैं कि जब विरोधी विचार हों, जब विरोधी धारणाएं हों, तो उनका जो कहीं कि अपना निपटान है, जो अपने विरोधी विचार हैं, जो अपने मन मुटाव हैं, जो अपनी शिकायतें हैं, वो किसी संघर्ष के रूप में परिणित ना होकर वाद विवाद के द्वारा, विचार विमर्श के द्वारा, चर्चा के द्वारा उन मसलों का हल निकाला जाए। सभी को समान स्वतंत्रता प्रदान करने के लिए सब पर कुछ ना कुछ प्रतिबंध होने आवश्यक हैं। ये बात तो बहुत अच्छे से समझ गए होंगे आप कि हम सभी अपनी अपनी स्वतंत्रता का उपभोग कर सकें, उपयोग कर सकें, अपने स्वतंत्रता के अधिकार को प्राप्त कर सकें। इसलिए सब पर कुछ ना कुछ प्रतिबंध होने बहुत जरूरी हैं। प्रतिबंधों का अभाव होते ही हम में से कोई भी किसी भी प्रकार की स्वतंत्रता का उपयोग नहीं कर पाएगा, किसी के पास कोई अधिकार नहीं बचेंगे, असीमित अराजकता, असीमित अव्यवस्था फैल जाएगी। तो जाना आपने क्या होती है स्वतंत्रता, क्या है स्वतंत्रता का सकारात्मक पहलू, क्या है स्वतंत्रता का नकारात्मक पहलू, इसके बारे में विस्तार से अध्ययन अपन और करेंगे आगे की ओर। और हमने जाना कि प्रतिबंधों के स्रोत क्या-क्या हैं। न केवल कानून हम पर प्रतिबंध लगाते हैं, अपितु ऐसे जो हमारी सामाजिक और आर्थिक असमानताएं हैं वो भी हमारे ऊपर प्रतिबंध लगाती हैं। चलिए अब लेते हैं क्वेश्चन आंसर। पहला क्वेश्चन है, नेल्सन मंडेला कौन थे, इनके द्वारा रचित पुस्तक का नाम बताइए।
बताना है आपको नेल्सन मंडेला कौन थे और इनके द्वारा रचित पुस्तक का नाम क्या है और उस पुस्तक में उन्होंने अपना जो स्वतंत्रता के लिए संघर्ष है उसके बारे में लिखा है। स्वतंत्रता के लिए प्रतिबंधों का होना क्यों आवश्यक है? स्वतंत्रता के लिए क्यों आवश्यक है प्रतिबंधों का होना? क्या स्वतंत्रता का अर्थ पूर्णतया प्रतिबंधों का अभाव है? हम स्वतंत्रता की उपभोग के लिए प्रतिबंधों को स्वीकार करते हैं, तो क्यों स्वीकार कर लेते हैं आखिर हम, क्या कारण है? इसका आंसर आप बहुत अच्छे से लिख पाएंगे क्योंकि अभी हमने बहुत अच्छे से इसके बारे में पढ़ा है। धन्यवाद।